अपने को यह दे रखा है कि दो आइडेंटिकल सोनोमेटर वायर हैं जिनका फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी इक्वल है 500 हर्ट्स और दोनों सेम टेंशन में रखे गए हैं तो अपने से पूछा है कि किसी एक में पर्सेंटेश चेंज अफ टेंशन कितना होगा सच देट दोनों को अगर फिर से बजाया जाए तो पांच बीट पर सेकेंड प्रोड्यूस हो तो इस कुश्चन के लिए अपने को जैसा कि एफ जानते अपना फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी होता है वन बाइट टू एल रूट अंडर टी बाइएम दोनों वायर सेम है तो दोनों का लेंथ भी सेम है तो एल तो कॉंस्टेंट है बेसिकली एम भी वायर सेम है तो मास पर उनिट लेंथ भी सेम होगा एम भी कॉंस्टेंट है तो एफ बेसिकली इक्वल टू सम कॉंस्टेंट टाइम्स रूट अंडर टी अगर अपन डिफ्रेंशियेट कर दें इस इक्वेशन को वित रिस्पेक्ट टेंशन तो अपने को मिलता है डेल्टा एफ एक्वल टू सम के टाइम्स हाफ चोल्ट अगर अपने एक्वल टू डेवाइट कर दें यह यह ऐसाए गाइस डाइम्स 1 by 2 root under t delta t और into 1 by k delta t आ जाएगा k से k constant कट गया यह अपना बन गया delta f by f equal to 1 by 2 delta t by t this implies that delta t by t यह अपना equation बन गया तो basically delta t by t equal to 2 times delta f हो जाएगा क्योंकि अपने को यहाँ पर जो दे रखा है तो अगर अपन solve करें तो यह कुछ इस तरह से आ जाता है this implies that 2 times delta f by f equal to delta t by t तो यह हो जाएगा अपना delta f by f कितना frequency अपना 5 by 100 हो जाएगा change in frequency 5 out of given frequency is equal to delta t by t तो इसको अपन 100 से multiply करते है percentage change निकल जाएगा तो परसेंटेश चेंज के लिए delta t by t in 200 this goes to 500 in 200 basically 2% अपना answer हो जाएगा O option C